इस विडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई हैं. हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी यह अस्थमा और त्वचा की अलजी के इलाज में भी मदद कर सकता है बताय गए dose, समय और तरीके से खाने से पहले या खाने के बाद में यह दवा अपने बच्चे को एक निश्चित समय पर दें अलजी के लिए लक्षनों के शुरू होने के समय के आधार पर इसे सुभा या शाम में देना सबसे बहतर होता है अगर आपके बच्चे को दोनों है तो इसे शाम में दें कुछ नियमित खुराक लेने के बाद आपका बच्चा बहतर महसूस करना शुरू कर सकता है हाला कि आपको अधिक्तम लाब सुनिश्चित करने के लिए अभी भी निर्धारत खुराक पूरी करनी चाहिए इसके अलावा दवा बन करने से आपके बच्चे की स्थिती और भी खराब हो सकती है इस दवा से कुछ मामूली और अस्थाई साइड इफेक्ट हो सकते हैं जैसे उल्टी, डायरिया, यानि की, दस्थ, मिचली आना, चक्कर आना, मुव सूखना, रैश और सिर्दर्द आपके बच्चे के शरीर को इस दवा की आदत लगने के बाद यह साइड इफेक्ट कम हो जाएंगे हाला कि अगर यह प्रभाव बने रहते हैं या आपके बच्चे को परेशान करते हैं तो बिना देरी किये अपने बच्चे के डॉक्टर से बात करें अगर आपका बच्चा पहले से ही कोई दवा ले रहा है तो अपने बच्चे के डॉक्टर को बताएं इसके अलावा, अलजी, हिर्दे की समस्या, ब्लड डिसॉर्डर, वैस्कुलर डिसॉर्डर, बर्ट डिफेक्टर्स, वायुमार्ग से संबंधित बीमारी, फिफणों से जुडी समस्या, त्वचा से जुडी समस्या, लिवर इंपेमिंट और किड्नी की खराबी होने सहित अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद